नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमने एक सीरीज चलाई है ज्योतिष ज्ञान के नाम से, जिसमें शुरू से लेके यानी एस्ट्रोनॉमी से लेके बेसिक एस्ट्रोलॉजी से लेके एडवांस एस्ट्रोलॉजी तक की क्लासेस होंगी। तो अगर आप उसे सीखेंगे और सारी क्लासेस को अटेंड करेंगे तो मेरा मानना है कि एक आप अच्छे सफल ज्योतिष बन सकेंगे। तो आज अभी पीछे हम भावों के बारे में बता रहे थे कि डिफरेंट भावों से क्या-क्या देखते हैं, तो नौ भाव तो हमने क्लियर कर लिए थे। आज दसवें भाव से हम लोग क्या-क्या देखते हैं वहां से हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं स्क्रीन शेयर करके आपको प्रेजेंटेशन दिखा देता हूं और दसवें भाव से हम लोग क्या-क्या देखते हैं वो मैं आपको बताता हूं। दसवां भाव कुंडली का बहुत ही इंपॉर्टेंट भाव होता है, या हम सब लोग जानते हैं कुंडली में जो दसवां भाव होता है बहुत इंपॉर्टेंट भाव होता है। ये दसवां भाव होता है क्योंकि ये पहला भाव है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, चौथा है, पांचवा है, छठा, सातवां, आठवां, नवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां। टोटल कुंडली में बारह भाव होते हैं, ये दसवां भाव है। ये मैंने आपको कुंडली में बारह भाव जो होते हैं वो पीछे सारे बताए हैं, आप समझ गए होंगे अब तक। तो मुझे पूरी आशा है कि आप समझते होंगे कि ये भाव दसवां है। इस दसवें भाव से हम लोग क्या देखते हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो इससे हम हर प्रकार के कर्म देखते हैं, सब प्रकार के कर्म, जो भी कर्म हम करते हैं। देखिए, लोग नौकरी से इसे जोड़ देते हैं या प्रोफेशन से इसे जोड़ देते हैं। प्रोफेशन तो इसका एक पार्ट है, ये है हर प्रकार के कर्म। जैसे कर्म भी हम करते हैं, चाहे हम नित्य कर्म, पूजा कर्म हम करते हैं, वो वाले कर्म भी इसमें आते हैं। हम प्रोफेशन के लिए नौकरी करते हैं, वो कर्म भी इसमें आते हैं। पढ़ाई करते हैं, वो कर्म भी इसमें आते हैं। तो हर प्रकार के कर्म जो है वो दसवां भाव उसको बताता है। हमारी रोजी रोटी को बताता है, प्रोफेशन को बताता है कि हमारी नौकरी क्या होगी, हमारा प्रोफेशन क्या होगा। उसके बारे में हम इससे देखते हैं कि हमारा प्रोफेशन अच्छा रहेगा या नहीं रहेगा, या हमारे प्रोफेशन में हमें प्रमोशन मिलेगा या नहीं मिलेगा। ये सब बातें हम दसवें भाव से देखते हैं। आदमी का सम्मान, उसका फेम, वो भी दसवें भाव से देखी जाती है। उसकी प्रसिद्धि कि कितना प्रसिद्ध होगा आदमी, कितना फेमस होगा आदमी, ये भी हम दसवें भाव से देखते हैं। एनजीओ के तहत लोग, जैसे हम जानते हैं कि नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो कि नो प्रॉफिट नो लॉस स्पेस भी चलती हैं, और उनके जो अंडर में काम करने वाले लोग होते हैं, जो एनजीओ में लोग काम करते हैं, उन लोगों को भी हम दशम भाव से देखा करते हैं। आपकी जितनी भी अचीवमेंट्स हैं, उपलब्धियां हैं, वो भी दशम भाव से देखी जाती है। मोहर, पुराने जमाने में शास्त्रों में लिखा हुआ है मोहर। मोहर का मतलब ये है कि शासन में जब राजा कोई ऑर्डर देता था, आदेश देता था, तो उस आदेश पे राजा की मोहर लग जाती है, ताकि वो आदेश फिर सब लोगों के लिए लागू हो जाता हो। तो आज भी ऐसे ही होता है, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी होता है, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में भी होता है। एक सर्कुलर निकलता है, सर्कुलर में साइन हो जाते हैं, स्टैंप हो जाती है, तो ये होता है कि भाई ये आदेश निकल गया है। तो वो जो मोहर है वो भी दसवें भाव से देखी जाती है। आदमी का गौरव कैसा गौरव रहेगा उसका दसवें भाव से, उसका आत्मसम्मान कैसा रहेगा, वो भी दसवें भाव से ही हम देखते हैं। तो आइए चलते हैं कि ग्यारहवें भाव से हम लोग क्या क्या देखते हैं। ग्यारहवें भाव से हम लोग देखते हैं लाभ, कितना लाभ होगा। अगर हमारा बिजनेस है तो हमें प्रॉफिट होगा कि नहीं होगा, हमारी नौकरी है तो हमें नौकरी में प्रॉफिट होगा या नहीं होगा। किसी भी प्रकार के लाभ जो है, किसी प्रकार की भी आय है, वो सारी हम ग्यारहवें भाव से देखते हैं। बड़े भाई, बड़े भाई को भी हम ग्यारहवें भाव से देखते हैं। बड़ा भाई, छोटा भाई जो होता है, छोटे भाई को देखते हैं हम थर्ड हाउस से, बड़े भाई देखते हैं हम अलेवेंथ हाउस से। इसी प्रकार से जो फ्रेंड्स होते हैं आपके, मित्र होते हैं, जो उम्र में आपके बराबर के हैं या आपसे एक दो साल छोटे बड़े हैं, वो तो हम तीसरे भाव से देखते हैं। लेकिन जो फ्रेंड्स आपके उम्र में आपसे पांच साल से ऊपर बड़े हैं, वो हम ग्यारहवें भाव से देखते हैं। मनोवांछित फल, तो आपकी जितनी भी डिजायर्स हैं, फुलफिलमेंट ऑफ डिजायर्स, आपकी जितनी इच्छाएं हैं वो पूरी होना, आपको मनोवांछित फल मिल जाना, ये भी हम ग्यारहवें भाव से देखते हैं कि आपकी डिजायर्स पूरी होंगी या नहीं होंगी। एम्बिशंस आपकी कैसी हैं, एम्बिशंस आपकी पूरी होंगी या नहीं होंगी। आपके इंटरनेशनल रिलेशंस कहते हैं, बाहर रिलेशंस कैसे हैं, या सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप मान लिया कोई company joint venture company sign करना चाहते हैं या कोई फॉरेन कंपनी को अपने अंदर एक्विजिशन करना चाहते हैं, तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा या नहीं रहेगा, वो भी ग्यारहवां भाव आपका बताएगा। माँ की आयु भी ग्यारहवां भाव होता है, क्योंकि चौथे भाव से आठवां भाव है, आठवां भाव आयु का भाव होता है, चौथा भाव माँ का भाव होता है, तो चौथे से आठवां माँ की आयु भी ग्यारहवां भाव ही बताता है। उसके अलावा प्रेमिका के लिए सोने चांदी के आभूषण बनवाना, ये भी ग्यारहवां भाव ही बताता है। मित्र मंडली, जैसे मैंने आपको बताया, ग्यारहवां भाव बताता है। बहू दामाद, बहू क्या हुआ, आपने आपके बेटे की पत्नी, तो आपका बेटा देखते हैं पांचवें भाव से, तो उससे सातवें भाव से हम देखेंगे उसकी पत्नी को, तो बेटे की पत्नी हमारी ग्यारहवें भाव से आ जाएगी। आपके बहू दामाद भी इसी प्रकार ग्यारहवें भाव से आएंगे। आपकी जितनी भी नेटवर्किंग है, इंटरनेशनल नेटवर्किंग हो, नेशनल में नेटवर्किंग हो, जो भी आपकी नेटवर्किंग है, जहां भी जिनसे लोगों से मिलना जुलना आपका है, वो सारा चीज वो सब इसी में देखी जाती है। कुछ छोटे मोटे रोग भी इस भाव से देखे जाते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको दसवां और ग्यारहवां भाव दोनों समझ में आया होगा। समझ में आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग एक एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग करना चाहें तो उसको कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा। नमस्कार।